कहिए कैसे हैं आप? शादी के बाद कुछ बातें ऐसी हैं जो महिलाओं को कभी भी किसी के साथ भी शेयर नहीं करनी चाहिए। अब आपके मन में ये बात आ रही होगी कि क्या होगा इससे, अगर शेयर कर ली तो क्या होगा। तो देखिए, इससे रिश्तों में खटास आ सकती है, मन मुटाव हो सकता है, आपस में डिफरेंसेस बढ़ सकते हैं, लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है और कई बार तो ये बातें मजाक का कारण भी बन जाती हैं। अब आपके मन में ये बात आ रही होगी कि वाई लेडीज़, सिर्फ महिलाएं क्यों, मतलब हम बोल रहे हैं कि महिलाएं शेयर ना करें, वाई? तो इसका भी एक सीधा सा रीज़न है क्योंकि महिलाएं बहुत इमोशनल होती हैं, महिलाएं बहुत सेंसिटिव होती हैं, वो एकदम से किसी की भी बातों में आ जाती हैं, भावनाओं में बह जाती हैं, तो इस तरह की गलती अक्सर हो जाती है। इसलिए महिलाओं को ये बात समझनी ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात आती है कि क्या है वो बातें, मतलब किस तरह की बातें और किससे शेयर ना करें। तो आज की वीडियो इसी बारे में और इस बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ पांच बातें। तैयार? बहुत ज़रूरी है ये जानना, जानना, समझना और अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना। सबसे पहली बात, अपनी मम्मी से ससुराल की हर छोटी से छोटी बात, छोटी से छोटी बात बता देना। आज ये हुआ, आज मैंने ये खाया, आज मैंने ये पहना, आज हमारे घर में ये गेस्ट आए थे, आज मेरे को इतने का शगुन दे के गए, मतलब इस तरह की बात। या फिर बुराई, आज मम्मी जी ने तो ऐसे बोल दिया, आज हस्बैंड ने ऐसे बोल दिया, आज ननद ने ये कह दिया। या फिर दुखड़ा रोना, मतलब मैं यहाँ कितनी प्रॉब्लम में हूँ, ये बात बोलनी। देखिए, जहाँ बुनियाद होना वहाँ ज़्यादा नमी अच्छी नहीं है। समझ रहे हैं आप इस बात को? और किस चक्कर में पड़ रहे हैं? अरे लड़ाई झगड़े किस घर में नहीं होते? आप शादी से पहले जिस घर में रहती थी, क्या वहाँ पर आपस में लड़ाई झगड़े, तू तू मैं मैं, नोक झोंक, तकरार नहीं होती थी? यहाँ भी हो रही है। इसमें कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी ना है। आपकी समझदारी पता है किस में होनी चाहिए कि आप उस सिचुएशन को कैसे हैंडल कर रहे हो, कैसे डील कर रहे हो। मतलब कि ये सब चीज़ें हो ही ना, लड़ाई झगड़े हो ही ना। और अगर लग रहा है कि नहीं मैं इसको ठीक नहीं कर सकती तो मैं इसको इग्नोर कैसे करूं, सिंपल सी बात है। मतलब अवॉइड कैसे करूं इस चीज़ को, मैं इन चीज़ों से दूर कैसे रहूं। पर ये क्या मतलब हुआ कि हर छोटी से छोटी बात को, देखिए आपने तो अपनापन में आके वो मम्मी को सारी बातें बता दी, लेकिन वहाँ देखा है, वहाँ का रिएक्शन नोट किया है कि उनको क्या फीलिंग हो रही है। आप तो मतलब कोशिश ये करनी चाहिए आपको कि छोटी से छोटी बात भी हो ना, उसको चलो दबा दो, let go, जाने दो, कोई बात नहीं। आप तो हवा दे रही हैं क्योंकि उधर बता रही हैं और उधर से क्या रिएक्शन आएगा आप सोच भी नहीं सकती। फिर वो अपने हिसाब से कहेंगे तुम ऐसे करो, तुमको ऐसे करना चाहिए। तो देखिए, जो घर मायके के रिमोट से चलते हैं ना, उन घरों का पतन बहुत जल्दी हो जाता है। अपनी समझदारी लगाइए ना। यहाँ जिस घर में आप अब शादी होके आई हैं, यहाँ पर मिलजुल के रहिए, प्यार से रहिए।
अब दूसरी बात, अपनी बेस्ट फ्रेंड से शेयर करना क्या इन लॉज की बातें, और वो भी गप्पों में, जैसे चाय पी रहे हैं, पकौड़े खा रहे हैं, आज पता है क्या हुआ, आज तो मेरे ना सास ससुर का आपस में झगड़ा हो गया था। या फिर जैसे कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, पॉपकॉर्न खा रहे हैं, तो वो बातें करते करते गप्पे क्या बनी हुई हैं, मतलब किस बात की बातें हो रही हैं कि आज तो जो नंद है ना उसका एक बॉयफ्रेंड है, अरे पहले तो उसके फ़ोन आया करते थे, आज तो वो खुद ही आ गया, आज तो पता है क्या हुआ, आज तो ये हुआ, मतलब इस तरह की बातें खूब मज़े मज़े ले लेके। अरे अब ये घर आपका भी है, मतलब आप इस घर की बुराई कर रही हैं, यानी कि आप अपने घर की बुराई कर रही हैं, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा गलत बात है। इस तरह से करते हैं, मतलब आप बातें कीजिए, देखिए बातें करने को मना नहीं है, ढंग की बातें तो कीजिए। मतलब ये क्या कि आप तो अपने परिवार की बुराइयां लेके बैठ गई, मतलब बुराइयां ही कर रही हैं ना, चुगलियां ही कर रही हैं ना, बिल्कुल गलत बात है। आप अपने घर की बातें बता करना एक तरह से उसकी गुलाम हो रही हैं, क्योंकि हम जब किसी को अपने सीक्रेट्स बता देते हैं ना तो हम उसी के गुलाम बन जाते हैं, क्योंकि फिर वो जो चाहे हमें वो करना पड़ता है, क्योंकि हमने अपने सीक्रेट्स जो शेयर कर दिए। आपको पता है दोस्त के भी दोस्त होते हैं, मतलब आपने तो अपने दिल की बात अपनी सहेली को बता दी, दोस्त को बता दी, उसके भी तो आगे दोस्त हैं, वो भी तो उनको बता सकती है। और एक ज़रूरी बात, आपने तो उनको ये बोल दिया कि किसी को मत बताना, ये बात मैं सिर्फ तेरे को ही बता रही हूँ, तू किसी को मत बताना। जब आपके पेट में ही नहीं पच सकी, आप कैसे उम्मीद रख सकते हैं कि वो अपने पेट में रख लेगी, वो पचा लेगी इस बात को? वो तो दस जगह बताएगी बताएगी, मान के चलिए। तो किस लिए? बस यही तो सोचने की बात है, फिर किस लिए? अब तीसरी बात, अपनी पड़ोसन या अपनी कुलीग जो ऑफिस में काम करते हैं, जैसे उनसे बातें की, उन्होंने ना जैसे पूछ लिया कि क्या बात है आजकल बड़ी चुप चुप सी रहती हो या बड़ी खामोश सी रहती हो, कुछ खाती पीती नहीं हो, क्या बात है, सब ठीक तो है? तो एकदम से ना फट गई, मतलब एकदम से इमोशनल हो गई और आंसू बह निकले कि जैसे किसी ने दुखती रग पे हाथ रख दिया और सब कुछ उड़ेल दिया, सब कुछ बोल दिया कि मेरे को यहाँ पे कितनी प्रॉब्लम चल रही है, किस तरह के काम होते हैं। या फिर जैसे मान लीजिए ऑफिस में एक लेडी काम करती है तो अपनी कुलीग से क्या बात कर रही है कि मेरे हस्बैंड ना बहुत प्रेशर डाल रहे हैं बच्चे के ऊपर कि वो बच्चा करो बच्चा करो, तुम बताओ कैसे करूँ, मतलब क्या करूँ भाई, ऑफिस आऊँगी फिर मेरी जॉब छूट जाएगी, इस तरह की बातें। ये उनसे करने की बातें हैं, ये अपने कुलीग से करने की बातें हैं कि या कि ये हस्बैंड वाइफ का अपना, मतलब एक तो ये बहुत सेंसिटिव इशू होता है, इस तरह से सबके सामने नहीं शेयर किया जाता। फिर ये आपस का होता है कि कब करना सही है, मतलब किस समय करें, मतलब क्या टाइम, ये वो थोड़ी ना गाइड करेंगे।
मतलब जो मैं बात कर रही हूँ कि कुछ ऐसी बातें होती हैं जो शेयर नहीं करनी चाहिए, या फिर अपनी फैमिली प्रॉब्लम, या हस्बैंड बहुत लेट आते हैं, या हस्बैंड बहुत झगड़ा करते हैं, हस्बैंड मुझे टाइम नहीं देते, तो उनको बता के क्या इस समस्या का हल हो जाएगा? हम यही तो गलती कर जाते हैं। ये जो बात मैं कह रही हूँ ना कि लेडीज़ बहुत इमोशनल होती हैं, बहुत जल्दी भावनाओं में बह जाती हैं, इसलिए अपना दिल खोल के रख देती हैं। इस चीज़ से बचना है, ये चीज़ बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि आगे चलकर लॉन्ग रन में ये चीज़ नुकसान दे सकती है। इस चीज़ को समझिए। आपने तो उनको बता दिया है ना, अपना दिल खोल के रख दिया, अपने दिल की बात बता दी, उनको तो टॉपिक मिल गया अब आगे गप्पे मारने का, नमक मिर्च लगा के और बातें करने का। फिर जब भी आप जहाँ से भी निकलेंगी ना, आपको शक की निगाह से देखेंगी, अच्छा अब कैसा चल रहा है, अब क्या हो रहा है इसके साथ। तो इसमें हम खुद ही अपना मजाक उड़वा रहे हैं, उड़वा रहे हैं कि नहीं उड़वा रहे, मतलब खुद ही हम ऐसी गलतियां कर रहे हैं, तो बचना चाहिए। और अगर आपको लग रहा है कि फिर किससे शेयर कर रहे हैं भाई, किसी से भी नहीं करनी, तो क्या करें, मन में दुख नहीं होता, फीलिंग नहीं होती, बिल्कुल होती है, करिए शेयर, शीशे के आगे खड़े हो जाइए, बोलिए खुद से, खूब बोलिए, या नेचर में निकल जाइए, मतलब घूमने निकल जाइए, बाग में निकल जाइए, वहाँ आपस में खूब ऊंची ऊंची अपने आप से बात करते रहिए, निकाल दीजिए, अंदर नहीं रखना। या फिर ऐसे लोगों से बात कीजिए जो सीरियसली, मतलब बहुत सीरियस हैं, सीरियसली बहुत सिंसियर हैं। ऐसे हर किसी से नहीं बातें शेयर करते। मतलब पहले सोचिए तो मैं जिससे बात कर रही हूँ वो है कैसा, वो है कैसी। अब चौथी बात, सासू माँ से। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि बातचीत तो बेशक कम होती है, खटपट बहुत ज़्यादा होती है। मतलब हर बात में तुनक मिजाजी, नोक झोंक, टॉन्टिंग, मतलब ये सब कुछ चलता रहता है और अच्छी मात्रा में चलता है। अब जैसे कि एक बहू क्या बता रही है अपनी मदर को, कंपैरिजन कर रही है कि ना हमारे तीज त्यौहार तो ऐसे नहीं मनाए जाते, आपके यहाँ पे तो ऐसे मनाए जाते, हम तो ऐसे नहीं करते, मतलब इस तरह से। या फिर जैसे घर पर शादी से पहले तो जैसे मैंने देखा है हमारी फैमिली में मेरे जो पापा हैं, मेरे जो भैया हैं, वो मम्मी की हेल्प कराते थे। यहाँ के मर्द तो बैठे रहते हैं, वो तो बैठे बैठे ऑर्डर देते रहते हैं, पानी ले आओ, ये कर दो, वो कर दो। वहाँ के तो बहुत काम करते थे। तो आप ये देखिए उनसे ये बातें करने का क्या फ़ायदा। देखिए मैं हमेशा बोलती हूँ, शादी क्या है, एक बदलाव है, नई ज़िंदगी की शुरुआत है ना। तो नई ज़िंदगी में थोड़ी बहुत चेंजेस आएंगे कि नहीं आएंगी? आपके उस घर में क्या होता था, इस घर में क्या होता है, बहुत फ़र्क है, है कि नहीं? तो आप थोड़ा सा एडजस्ट करने की कोशिश कीजिए, थोड़ा सा रहन सहन देखकर अपने आप को चेंज करने की कोशिश कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। पर ये क्या है कि आप तो तुलना ही करने लगे। देखिए प्यार से रहेंगे ना, बहुत शक्ति होती है प्यार में, बहुत शक्ति होती है।
स्नेह में ही ताकत होती है स्मर्थ को झुकाने की, वरना कहाँ सुदामा में इतनी ताकत थी श्री कृष्ण से पैर धुलवाने की। या फिर बुराइयां करेंगी अपने मायके की, अपनी सासू माँ के आगे कि भाई मेरे मम्मी पापा की तो बनती नहीं है, बहुत लड़ाई झगड़ा करते हैं, बहुत ही लड़ाई झगड़ा। अच्छा भैया और पापा, एक बार तो इतना झगड़ा हुआ कि भैया घर छोड़ के जाने लगे। इस तरह की बातें अपनी मदर इन लॉ से। उससे क्या होता है, देखिए आप बेशक बता रही हैं उनको, मतलब उनके ज़्यादा क्लोज आने की कोशिश कर रही है इसलिए सारी बातें बता रही हैं, पर इससे ना कहीं ना कहीं दूरियां बढ़ जाती हैं। अच्छा उनके मन में भी ना ये बात आ जाएगी कि कैसी फैमिली है, कैसा घर है, आपस में बनती नहीं है, कैसे लड़ाई झगड़े करते हैं। फिर जब भी उनसे मिलेंगे ना एक शक की नज़र रहेगी, मतलब शक की नज़र से देखेंगे कि अच्छा ये तो ऐसे लोग हैं, जैसे वो आपस में हंस बोल भी रहे हैं तो ऐसे झूठी झूठी दिखावा कर रहे हैं, आपस में तो इनकी बनती नहीं है, तो हम किस लिए इस तरह की बातें हम क्यों करें। हम करें अच्छी अच्छी बातें करें, अच्छी अच्छी प्यार भरी बातें करें, जिससे कि दोनों परिवारों में एकता आए, मिले बैठे बातें करें। हमें ये करना चाहिए, ना कि दूरियां बढ़ाने का काम कर रहे हैं हम। अब पांचवी बात, अपने पति से, अब अपने पति से तुलना ज़्यादा करती हैं। किसकी? जैसे अपने जीजा जी की हो गई कि मेरे जीजा जी तो इतने हैंडसम हैं, इतने अच्छे से हर रोज़ तैयार होके रहते हैं, हर रोज़ शाम को दीदी को घुमाने ले जाते हैं, आप देख लो, आपके पास तो टाइम ही नहीं है। या फिर जैसे एक फ्रेंड है, उसके हस्बैंड है, उनको देख लो, मतलब कंपैरिजन करना है ना। या फिर जो पड़ोसी हैं उनको देख लो, कितने अच्छे से रहते हैं, हर रोज़ शाम को घूमने जाते हैं, आप देख लो, आप तो ऑफिस से ही आने का टाइम नहीं है आपका। तो हर बात पर, या फिर अपने फादर से कंपेयर कर रही है कि देखो मेरे पापा तो इतने कूल रहते हैं, इतनी पेशेंस है उनमें, और आप में देख लो, आप तो हमेशा ही चिल्लाते रहते हो, गुस्से में बात करते हो, आपको तो बात करने की समझ नहीं है। मतलब सीधे मुंह बात नहीं करनी और हमेशा तुलना करनी। या फिर एक चीज़ और कि जब भी हस्बैंड से बात कर रही हैं हमेशा अपनी, मतलब जैसे मदर इन लॉ की बुराई, उन्होंने ऐसे कहा, वो दो मिनट ऑफिस से आके क्या बैठे बुराइयां शुरू कर दी, नहीं अच्छा लगता। सही मौका हो तब बात कीजिए, बात करने को मना ही नहीं है, आपस में डिस्कस करने को, शेयर करने को, अपना दिल हल्का करने को मना ही नहीं है, पर समय देख के तो बात कीजिए। ऐसे ऐसे करेंगी, मतलब हस्बैंड की हर बात में कमी निकालेंगी, हर बात में कमी निकालेंगी। देखिए इतनी भी कमियां मत निकालिए कि ऐसे ना हो कि एक दिन वो ही आपको अपनी ज़िंदगी से निकाल दे। और ये लड़ाई है, ये ये लड़ाई, इसको लड़ाई मत कहिए, ये छोटी मोटी नोकझोंक होती है और ये होती रहनी चाहिए। ये जो टॉम जेरी की कार्टून्स देखी हैं आपने, बस हस्बैंड वाइफ का रिश्ता वैसा ही होता है, बिल्कुल टॉम जेरी की तरह। मतलब साथ भी नहीं रह सकते और अलग भी नहीं रह सकते, मतलब अलग रहेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, एकदम से नहीं रह सकते, साथ रहेंगे तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो इसको मान के चलिए, इसको एंजॉय कीजिए।
ये जो बातें मैं कह रही हूँ ना कि किसी तरह की भी ये बातें शेयर नहीं करनी चाहिए। देखिए, जान पहचान सभी से रखिए, लेकिन जो ये जो बातें हैं ना, दिल की बातें, जो मतलब बहुत पर्सनल, बहुत सीक्रेट, जो इस तरह की बातें होती हैं ना, ये बिल्कुल सोच समझ के शेयर करनी चाहिए। जो लगे कि हाँ भाई इससे मैं कर सकती हूँ, ये मेरा बहुत अपना है, मतलब पूरे विश्वास से, नहीं तो मत कीजिए, बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि इससे प्रॉब्लम्स ज़्यादा आएंगी। देखिए, एक जैसे हम क्या कहते हैं कि आँख से जब आंसू निकल जाता है तो उसको हम वापस नहीं डाल सकते, है ना। बंदूक से गोली निकल गई तो निकल गई, ऐसे अगर मुंह से कोई बात निकल गई ना, उसको वापस तो ला नहीं सकते कि ला सकते हैं, बिल्कुल नहीं ला सकते। इसलिए जब भी बोलिए ना, बहुत सोच समझ के बोलिए। देखिए, तारीखें तो लौट लौट के आएंगी, लेकिन वो दिन लौट के नहीं आते। फिर आप पछताएंगी, ये क्या हो गया, ये क्यों हो गया, मैंने ऐसा क्यों कर दिया, उसका क्या फ़ायदा है। क्यों ना हम पहले ही सबक ले लें, पहले ही सीख जाए कि हमने इस तरह की बातें शेयर करनी नहीं है, नहीं करनी तो नहीं करनी। लाइफ को बेहतर बनाना है कि नहीं बनाना, बस तो इन बातों का ध्यान देना है। वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक। बाय।